तीन बार लगा लो, सफेद बाल चाहे कितने भी हों वो भी काले हो जाएंगे। बुढ़ापे में भी आपको बचपन याद आएगा और आप पचहत्तर साल की उम्र में भी पच्चीस साल की उम्र जैसे दिखाई देंगे। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप भी गिरते बालों, दो मुहे बालों, ऐसे में सफेद होते बालों या फिर बालों के झड़ने या फिर गंजेपन से परेशान हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जो आपके इन सफेद होते बालों को फिर से जड़ से काला बना देगा और आपके बालों के झड़ने को भी रोक देगा और आपके बालों को मुलायम और चमकदार और घने बना देगा। दोस्तों लंबे, काले, घने और चमकदार बाल किसे अच्छे नहीं लगते, लेकिन इन दिनों बढ़ते प्रदूषण और खान-पान की गलत आदतों की वजह से हमारे बालों पर बुरा असर पड़ रहा है और बाल गिरने, पतले होने और समय से पहले ही सफेद होने की समस्या तेजी से बढ़ रही है। और ऐसे में ऊपर से हम केमिकल वाले शैम्पू और कंडीशनर का प्रयोग करते हैं जिनकी वजह से ये समस्या और भी अधिक बढ़ जाती है। लेकिन दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जिसको आप अपने घर पर ही बनाकर प्रयोग कर सकते हैं और अपने बालों के सफेद होने और झड़ने की समस्या से बिल्कुल छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे को बनाने के लिए आवश्यक सामग्री। दोस्तों सबसे पहले आपको चाहिए इस नुस्खे को बनाने के लिए methi dana. और दोस्तों methi dana दोस्तों पोटाशियम से भरपूर होने के कारण methi dana बालों के लिए बहुत अधिक चमत्कारी है। साथ ही इसमें एसिड, प्रोटीन और औषधीय गुणों से भरपूर मेथी बालों को पोषण देती है जिससे वह स्वस्थ और मजबूत बनते हैं। दोस्तों मेथी हेयर मास्क लगाने से हेयर फॉल, सफेद बाल और रूसी जैसी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है। और जो दोस्तों इसमें दूसरी सामग्री है वो है faiber. आपने थोड़ा सा faiber लेना है, वो मैं आपको kele से लेना बताऊंगा कि आपने kele से faiber कैसे लेना है। दोस्तों faiber भी हमारे बालों के लिए बहुत अधिक जरूरी है। दोस्तों जैसे faiber हमारे शरीर के लिए जरूरी होता है, हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, हमारे पाचन तंत्र को सही करता है और मोटापे से छुटकारा दिलाता है, डायबिटीज जैसी बीमारियों का भी इलाज करता है। इसी तरह से faiber हमारे बालों के लिए भी बहुत अधिक जरूरी होता है क्योंकि इससे हमारे बाल मजबूत बनते हैं, हमारे बालों का झड़ना रुकता है, हमारे बाल चमकदार बनते हैं और घने भी बनते हैं। और जो अगली इसमें सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तों नींबू। एक आपने नींबू लेना है। और दोस्तों नींबू के फायदे भी हम सभी जानते हैं। दोस्तों बालों के लिए नींबू एक वरदान की तरह काम करता है, चाहे आपके बालों का झड़ना रोकना हो या फिर बालों से रूसी को गायब करना हो या फिर बालों को सुंदर बनाना हो, नींबू हमारे बालों के लिए बहुत अधिक चमत्कारी है। और दोस्तों आपने इसमें आधा या फिर एक नींबू का प्रयोग करना है। और जो अगली इसमें सामग्री आपने लेनी है वो लेनी है दोस्तों coconut oil यानी कि नारियल का तेल। और दोस्तों नारियल के तेल के फायदे भी हम सभी जानते ही हैं। नारियल का तेल एक प्राकृतिक कंडीशनर के रूप में काम करता है जो आपके बालों को नरम और चमकदार रखने में मदद करता है। नारियल के तेल से बालों की मालिश करने से ब्लड सर्कुलेशन सही रहता है बालों के अंदर, जिससे बालों को पोषण मिलता है और आपके बालों का झड़ना रुक जाता है, बालों का ऐसे में सफेद होना भी रुक जाता है। दोस्तों ये इसके लिए आपको Samgri चाहिए एक नुस्खे के लिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दो nuskhe बताएंगे। पहला नुस्खा होगा बालों पर लगाने के लिए और जो दूसरा नुस्खा है वो होगा दोस्तों खाने के लिए। आपने इन दोनों नुस्खों का ही प्रयोग करना है यदि आप अपने ऐसे में सफेद होते बालों को काला बनाना चाहते हैं और उनका झड़ना भी रोकना चाहते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि पहले वाले nuskhe को आपने बनाना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, methi dana लेना है और उसको थोड़ा सा सेक लेना है या फिर आप धूप वगैरह में सुखा सकते हैं और उसके बाद उसको पीस कर आपने ग्राइंडर में कर कर उसका पाउडर बना लेना है। जैसे कि ये हमने methi dana का पाउडर बना लिया। अब आपने क्या करना है, इसके दो chammach लेने हैं methi dana के पाउडर के एक बाउल में। जैसे कि ये हमने methi dana के पाउडर के दो chammach ले लिए। अब आपने केला लेना है और kele से faiber लेना है। आपने kele का छिलका उतार लेना है और इस छिलके से छील कर थोड़ा सा faiber आपने इसमें डाल लेना है। जैसे कि ये हमने इसमें डाल लिया। अब आपने इसमें एक नींबू का प्रयोग करना है। जैसे हमने इसमें आधे नींबू का प्रयोग किया है, आप आधे से एक नींबू का प्रयोग बड़े आराम से कर सकते हैं। आप आधा लीजिए या एक नींबू लीजिए। अब आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जैसे कि हम इसको मिक्स करें। अब आप इसमें अपनी जरूरत के हिसाब से नारियल के तेल का प्रयोग कीजिए। जैसे कि ये हम इसमें नारियल के तेल से इसको मिक्स करके इसका पेस्ट बना रहे हैं। जैसे ये हमने बना लिया। आपने भी इसी तरीके से अपनी जरूरत के हिसाब से नारियल के तेल का प्रयोग करना है। और दोस्तों ये हो गया हमारा नुस्खा रेडी। अब आपने इसका प्रयोग करना है अपने बालों पर। अब वो जानते हैं कि आपने ये प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, सुबह नहाने से आधा घंटा पहले आपने इसे अपने बालों की जड़ों पर धीरे धीरे इसे मसाज करनी है। आप नींबू की सहायता से भी कर सकते हैं और बिना नींबू की सहायता से भी कर सकते हैं। अब आपने मसाज करने के बाद इसको आधे घंटे तक ऐसे ही रहने देना है और उसके बाद अपने बालों को धो लेना है। दोस्तों आपने ये काम एक वीक में तीन बार करना है और आपको इससे फर्क दिखाई देगा। आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा और आपके ऐसे में सफेद होते बाल भी काले होने शुरू हो जाएंगे। अब बात आती है खाने वाले nuskhe की। दोस्तों आपने क्या करना है, Triphala Powder लेना है। आप इसको घर पर बनाना चाहें तो घर पर बना सकते हैं। दोस्तों आपने करना क्या है, आंवला, बहेड़ा और हाड़ को बराबर मात्रा में लेकर इसको कूटकर इसका पाउडर बना लेना है और ये आपका Triphala Powder बन गया। अब आपने हर रोज रात को सोते समय एक chammach Triphala Powder का सेवन हल्के गर्म दूध के साथ करना है और ये काम आपने हर रोज करना है। दोस्तों यदि आपके पास Triphala Powder नहीं है तो उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको बाई कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप इस Triphala Powder का हर रोज सेवन करेंगे और इस लगाने वाले nuskhe का भी प्रयोग करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा और आपके बाल चमकदार और मुलायम व घने बन जाएंगे। तो दोस्तों यदि आप भी बालों की किसी भी तरह की समस्या से परेशान हैं तो आज ही इस nuskhe को अपने घर पर बनाएं और इस nuskhe का प्रयोग करें और फिर देखें कैसे आपके बालों की सभी तरह की समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।